बिहार SAC का जो इंटरमेटर टेवल का जो इंटरमेटर टेवल का जो फिल अभी हो रहा है जिसमें आपको लास्ट डेट बताया गया था 11-11 यानि 11 नौंबर दोहजार तेश तक जिसके लिए आप पर यह तो बात यह नहीं आपको मैं आपको इसमें कम्प्लीट प्रोसेस दि और粉 यह नोटिफिकेशन मैं आपको इसमें सारा प्रोसेस बताऊंगा यह आपको डेट कफ फाइनलिसका बताया गया है, जिसके अबस्ध जारी किया गया इस्तरह से इसका डेट जारी किया गया है फिलहाल जो इस वीडियो में आप से भी जानकारे देने वालों वो आपको 100% pure and शाही है जो आप इसके हमाधम से आप कर सकते हैं वीडियो के देखने के बाद आप पूरा complete आप इसमें प्रोसेस समझ जाएंगे तो चलिए शूरू करते हैं यह जो नोटिफिकेशन मैं डाउनलोड किया ओफिसेल बेयो साइट से डाउनलोड किया है यहां पर आप देख पा रहे हूंगे कि यहां पर नोटिफिकेशन 111.23 को निकाल गया है जिसमें यहां पर बताया गया कि दिविति इंटर अस्तरिय सन्युक परयोगता पर परिक्ष कि अभियार्थियों को ब्यापा के हित को देखते हुए ओनलाइन परिशा सुल्क जमा करने की अंतिमति थी 9-11.23 के अस्थान पर आपको 9-12.23 यानिकि 9 नौंबर के जगए पर 9 दिसम्बर कर दिया गया है जो आवेदन समर्पित करने की अंतिमति थी जो है यानिकि आपको ऑनलाइन पेमिंट करने का जूतिति है आपको 9-12.25 तक कर सकते है ऑनलाइन पेमिंट इसका आप रजिस्टेशन का जो डेट है ना रजिस्टेशन का डेट आपको 11 नवंबर तक ही लास्ट किया गया है आप इतना ध्यान दें कि जो मैं आपको बार बढ़ यहां पर बतारू कि आपका रजिस्टेशन जो करना है इसमें आप रजिस्टेशन कर लिजे 11-11-23 तक क्योंकि इसका लास्ट डेट 11-11 तक ही है जो रजिस्टेशन करने के बाद आपको मिल जाएगा ना तो आईडी पासवर्ड मिलने के बाद आप लोग इन करके आप यहां पर आप 11 दिसंबर तक आप कम्प्लीट करते रहिए क्य क्यावल आपको online payment का डेट बढ़ाया गया है और जो submit करने का जो डेट है उसको क्यों बढ़ाया गया है जो online payment का डेट है जो आप 9 दिसंबर तक है और जो online payment करने के बाद जो submit होता है और submit करने का डेट आपको 11 दिसंबर तक रखा गया है जो आपको इस तरह से आपको निर इस्टेशन को और आईडी पासवर्ट आने के बाद आपको यहाँ पर नौ बार रहते का पूरा कंप्लीट कर लिजे भूं को क्योंकि ब्योसाइट सलोग होता है इसके वज़े से यहाँ पर डेट इस तरह से बढ़ाया गया है फिर आपको मौका नहीं दिया जाएगा तो इस समय और भी कोई सवाल हो तो कमेंट करके एक बार पुछ लिजेगा